नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 फरवरी 2021 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। सबसे पहली न्यूज़ जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है 4G mobile internet back in J&K. J&K में बहुत लंबे समय से मोबाइल इंटरनेट सर्विसेज बंद है, खासकर high speed mobile internet services बंद है। टू बी प्रिसाइज एक डेट बताई जाए तो 5 अगस्त 2019 को जो अर्स्टवाइल स्टेट था जम्मू एंड कश्मीर का, उसको दो भागों में तोड़ दिया गया, union territory of Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख, और स्टेट का स्टेटस उससे वापस ले लिया गया। आर्टिकल 370 को इनऑपरेटिव कर दिया गया और आर्टिकल 35 ए को स्ट्रक डाउन कर दिया गया। तब से लेके अब तक जम्मू एंड कश्मीर में इंटरनेट सर्विसेज बंद है, खासकर 4G internet services बंद है। 2G internet services चालू थी, बट 2G internet services में आज की डेट में कुछ हो नहीं पाता, ये हम सबको पता है। ओके, व्हाट्सएप की फोटोज भी 2G internet services में बहुत धीमे लोड करती होती हैं। अगर आप बात करो तो बीच में कुछ समय के लिए ट्रायल बेसिस पे दो डिस्ट्रिक्ट्स में हाई स्पीड मोबाइल सर्विसेज शुरू की गई थी, जैसे गंदरबाल डिस्ट्रिक्ट है, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट है। तो यहाँ पे ट्रायल बेसिस पे 16 अगस्त 2020 को high speed mobile data services शुरू हुई थी, लेकिन फिर 22 जनवरी 2021 को जम्मू एंड कश्मीर की सरकार ने पूरे यूनियन टेरिटरी में फिर से high speed mobile data services पे बैन लगा दिया। अभी के लिए बहुत ज्यादा डोमेस्टिक क्रिटिसिज्म हो रहा था जम्मू एंड कश्मीर की सरकार का, बहुत ज्यादा इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म हो रहा था, तो कहीं ना कहीं इंटरनेट को आज की डेट में कोर ह्यूमन राइट की तरह देखा जाता है, कहीं ना कहीं मेडिकल सर्विसेज, कहीं ना कहीं पढ़ाई से रिलेटेड चीजें, ये सब कुछ इंटरनेट से जुड़ा हुआ है। तो अभी के लिए इस high speed mobile internet services को रिस्टोर यहाँ पे कर दिया गया है, लेकिन इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस लगाए गए। पहली बात तो प्रीपेड सिम कार्ड में आप high speed internet mobile services तब इस्तेमाल कर पाओगे जब इस प्रीपेड सिम कार्ड का जो वेरिफिकेशन है वो बिल्कुल उस प्रकार से किया जाए जिस प्रकार से पोस्टपेड कनेक्शंस का वेरिफिकेशन किया जाता है। कुल मिला के फर्क क्या है, प्रीपेड सिम कार्ड्स को आप किसी भी दुकान से जाके एक सिंपल आईडी प्रूफ दिखा के ले सकते हो, लेकिन पोस्टपेड क्रेडिट कार्ड में कहीं ना कहीं आपको प्रॉपर उस जगह का रेजिडेंस प्रूफ दिखाना पड़ता है। तो आपका एग्जैक्ट रेजिडेंस प्रूफ क्या है, उस पर एक एक्स्ट्रा लाइन ऑफ सिक्योरिटी कि भाई घर पे एक बार चेकिंग हो गई कि हाँ आप यहाँ पे रह रहे हो कि नहीं रह रहे हो। तो जम्मू एंड कश्मीर में एक पोस्ट पेड मोबाइल कनेक्शन लेने के लिए जो टर्म्स एंड कंडीशंस है वही प्रीपेड के लिए लागू की जाएंगी। उसके बाद आपके प्रीपेड फोन पे 4G mobile internet services चालू होंगी। सरकार का क्या लॉजिक है high speed mobile internet services को रोकने का जम्मू एंड कश्मीर में? तो देखिए, पाकिस्तान जैसे नॉन स्टेट प्लेयर्स, कहीं ना कहीं पाकिस्तान आप स्टेट प्लेयर्स ही कह सकते हो, बट पाकिस्तान सीधे सीधे तो इन्वॉल्व होता नहीं है। वो बहुत सारे आतंकवादियों ग्रुप के थ्रू हमारे कश्मीर में प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश करता है और ये प्रॉब्लम्स सोशल मीडिया के थ्रू प्रोपोगंडा फैला के क्रिएट की जाती है। तो कहीं ना कहीं सरकार ने इंटरनेट के थ्रू ये प्रोपोगंडा ना फैल जाए इसके लिए 4G mobile को बैन किया था जम्मू एंड कश्मीर में। अभी के लिए उसको चालू कर दिया गया है। यही उम्मीद की जा सकती है कि आगे आने वाले समय में फिर से कहीं इस जगहों पे प्रोपोगंडा ना फैलाया जाने लगेगी, कहीं फिर से मोबाइल इंटरनेट सर्विसेज बंद करनी पड़ जाए।
जनरल स्टडीज पेपर टू में governmental policies and interventions in development in various sectors and issues arising out of their design and implementation में पर्टिकुलर न्यूज़ आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस video को शेयर ना किया हो, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे हेल्प करने के लिए ज्वाइन बटन दबा के आप चैनल के मेंबर ही बन सकते हैं। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा सिलेबस और सारी की सारी नॉलेजफुल चीज़ें आपको यहाँ पे full of free of cost मिल रही है, तो आप ज्वाइन बटन दबा सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। फिर बात करते हैं government ready to give UPSC aspirants another chance. देखिए भाई, यूनियन गवर्नमेंट ने फ्राइडे को अनाउंस किया है कि भाई ठीक है, हम सुप्रीम कोर्ट की इस बात को मान लेते हैं कि हम UPSC एस्पिरेंट्स को एक एक्स्ट्रा चांस दे देंगे जिन्होंने 4 अक्टूबर वाले प्रिलिमिनरी एग्जाम में अटेम्प्ट किया और अटेम्प्ट करने के बाद वो कहीं ना कहीं ऐसा हुआ कि उनका लास्ट अटेम्प्ट था, वो ठीक से तैयारी नहीं कर पाए और उनको एक एक्स्ट्रा चांस दिया जाएगा। बहुत लंबे समय से ये डिमांड चल रही थी कि कोविड पैंडेमिक के दौरान जिनका लास्ट अटेम्प्ट था ना, ये 4 अक्टूबर 2019 वाला, ठीक है, या फिर जिन्होंने भी 4 अक्टूबर 2019 को पेपर दिया था UPSC प्रीलिम्स का, चूंकि कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन था तो वो ढंग से तैयारी नहीं कर पाए, इसलिए उनको एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मिलना चाहिए। शुरुआत में तो गवर्नमेंट ये अटेम्प्ट भी नहीं देना चाह रही थी, बट कहीं ना कहीं सरकार ने अटेम्प्ट दे दिया है। बट सरकार ने ये अटेम्प्ट कहीं ना कहीं कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ दिया है। अगर 4 अक्टूबर 2020 को जो आपका प्रीलिम्स हुआ वो अगर आपका लास्ट अटेम्प्ट नहीं था और मान लीजिए 2021 में आपके पास एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट है, तो आपको अटेम्प्ट में आप कह सकते हो रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। मतलब ये नहीं होगा कि आपके पास 2021 में अटेम्प्ट है और 2020 में भी आपके पास अटेम्प्ट था, आपने अटेम्प्ट किया, आपका एग्जाम नहीं निकला, तो अब आप 2022 में भी पेपर दोगे। समझिए बात को। जिनका 4 अक्टूबर 2020 लास्ट अटेम्प्ट था, केवल उनको ही एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मिलेगा। तो जिनके पास 2021 में अटेम्प्ट है या 2022 में अटेम्प्ट है और 4 अक्टूबर 2020 को एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट मान के वो एक साल आगे और UPSC का पेपर दे ले, ये चीज नहीं हो पाएगी। समझ गए ना? और कहीं ना कहीं ये चीज सही भी है। एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट के बेसिस पे आप लोग अपनी तैयारी का एक साल और बर्बाद करो, उसका कोई मतलब नहीं है। UPSC की तैयारी में मैं अभी आपको ये सजेस्ट करूंगा कि 2 से 3 बिल्कुल सीरियस अटेम्प्ट दीजिए। 2 से 3 अटेम्प्टों में निकल जाए वेल एंड गुड। 4 अटेम्प्ट बहुत ज्यादा हो जाते हैं आपकी जिंदगी के, 4-5 साल बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं सिर्फ तैयारी में अगर आप 4 या 5 साल दे देते हो किसी एग्जाम को, तो एक बहुत ही कीमती समय होता है जो बर्बाद हो जाता है। फिर एक और बात मैं आपको यहां पे बता दूं, अगर आप एज बार्ड हो तो आपको एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं मिलेगा। समझिए बात को। आपको पता है एज लिमिट्स है, जनरल कैटेगरी की 32 साल है, बाकी कुछ रिलैक्सेशन है दूसरी कैटेगरीज में। तो अगर आपके पास एक एक्स्ट्रा एज है, तो मान लीजिए जनरल कैटेगरी का कोई एक पर्सन है जिसका लास्ट अटेम्प्ट था 4 अक्टूबर 2020 को, अभी उसके बाद अब एज नहीं बची उसके पास, उसके 32 साल खत्म हो चुके हैं, तो ऐसे केसेस में उसको एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं दिया जाएगा। मतलब अगर आप एज बार्ड हो then extra attempt will not be given. तो अगर आप 31 साल के हो और एज के हिसाब से आपके पास एक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट है, तो ही 4 अक्टूबर 2020 के रिस्पेक्ट में आपको एक extra attempt दिया जाएगा अगर आप एज बार्ड नहीं हो। अगर आपकी बत्तीस साल एज पूरी हो चुकी है जनरल कैटेगरी में या जिस कैटेगरी में आप हो वहाँ पे आपकी एज लिमिट अगर पार हो चुकी है तो extra attempt नहीं है। तो अगर आपके पास एज लिमिट बची हुई है और अगर आपके पास आगे के एग्जामों में कोई भी अटेम्प्ट नहीं बचा है तो ही आपको एक extra attempt दिया जाएगा, नहीं तो नहीं दिया जाएगा। एज सिंपल एज that. ये सरकार ने यहाँ पे बोला है। जनरल स्टडीज पेपर टू में गवर्नमेंटल पॉलिसीज में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है unions oppose move to sell steel plant. Budget में भाई स्ट्रेटेजिक स्टील की बात की गई, किसकी? राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड की। ये जो वाइजैग स्टील प्लांट है, आप कह सकते हो कि ये बेसिकली स्टील प्लांट है और इस स्टील प्लांट की जो कॉर्पोरेट एंटिटी है, होता है ना कि भाई देखिए दो एंटिटीज होती हैं। एक तो फॉर एग्जांपल अगर आप कोई भी बड़ी कंपनी की बात कर लो, मान लो रिलायंस की बात कर लो, तो रिलायंस का हेडक्वार्टर मुंबई में और उसकी जो भी ऑयल में सब्सिडरीज है वो ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है, तो गुजरात के कोस्ट पे, बॉम्बे के कोस्ट पे। तो जो भी आपका टेक्निकल प्लांट होता है जैसे विशाखापत्तनम स्टील प्लांट, इसकी कॉर्पोरेट एंटिटी है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। अभी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को प्राइवेटाइज करने की बात की जा रही है, या फिर आप कहिए स्ट्रेटेजिक सेल। स्ट्रेटेजिक सेल का मतलब क्या होता है कि राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड जिसके अंदर ये विशाखापट्टनम स्टील प्लांट आता है, इसके 50% से ज्यादा जो शेयर्स हैं वो अभी गवर्नमेंट ओनरशिप के अंदर है। सरकार कह रही है कि अब इसके 50% से ज्यादा शेयर्स हम प्राइवेट ओनरशिप में दे देंगे, तो बेसिकली ये कंपनी प्राइवेटाइज हो जाएगी, ये एक सरकारी कंपनी नहीं रहेगी। और जब कोई एक कंपनी प्राइवेटाइज हो जाती है तो उसके एम्प्लॉयज को प्राइवेट तरीके से निकाला जा सकता है। वहां पे गवर्नमेंटल बेनिफिट्स उस हद तक एक्सटेंड नहीं करते जिस हद तक एक गवर्नमेंट जॉब में बेनिफिट्स दिए जाते हैं। तो कुल मिला के कहते हैं ना कि एक सरकारी नौकरी को एक प्राइवेट नौकरी में बदल देने वाली बात हो गई यहाँ पे। तो जो एम्प्लॉयज है इन कंपनी के, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के, उसको प्रॉब्लम तो होगी ही भाई। तो इस विशाखापट्टनम स्टील प्लांट के हंड्रेड्स ऑफ जो एम्प्लॉयज हैं, बहुत सारे ट्रेड यूनियंस के साथ ये एसोसिएटेड हैं, इन्होंने एक रैली ऑर्गेनाइज की from Kurmannapalem to Gandhi statue near GVMC office, और इन्होंने ये बोला है कि सरकार तुरंत इस प्रपोजल को वापस ले, हम राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को प्राइवेटाइज नहीं होने देंगे। बहुत सारे ट्रेड यूनियंस जैसे CITU, AITU, All India Trade Union Congress, INTUC, YSRC party trade union, ये सब मिल चुके हैं और कहीं ना कहीं इनका यही बोलना है कि भाई हम ये सरकार को किसी भी हाल में राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को प्राइवेटाइज नहीं होने देंगे। कहीं ना कहीं इनका यह बोलना है कि सरकार ये जो प्रपोज्ड ज्वाइंट वेंचर करना चाह रही है, जिसको स्ट्रेटेजिक स्टील का नाम दिया जा रहा है South Korean steel maker POSCO के साथ, ये नाम के लिए ही ज्वाइंट वेंचर है। एक्चुअली में सरकार पूरा 100% स्टेक्स राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के प्राइवेट प्लेयर्स को बेच देना चाहती है। उसके बदले में सरकार कुछ पैसा कमा लेगी और ये कंपनीज प्राइवेट कंपनीज हो जाएंगी और फिर प्राइवेट कंपनीज अपने मन के हिसाब से यहाँ पे हायरिंग फायरिंग कर सकती हैं, जो चीज यहाँ पे एम्प्लॉयज को पसंद नहीं आ रही है। ऑलरेडी यहाँ पे एक ट्रेड यूनियन के लीडर हैं, मिस्टर नरसिंहा राव। मिस्टर नरसिंहा राव का ये बोलना है कि यूनियन गवर्नमेंट बहुत लंबे समय से बात कर रही है प्राइवेट स्टील मेकर्स के साथ, जैसे पॉस्को के साथ, टाटा, जिंदल, आर्सेलर मित्तल के साथ, ताकि सरकारी कंपनीज को इन प्राइवेट कंपनीज को बेचा जा सके। तो ये जो राष्ट्रीय इस्पात लिमिटेड निगम लिमिटेड, इसको आर आई एन एल बोलते हैं, इसको वाइजैग स्टील भी बोलते हैं, ठीक है भाई। पब्लिक स्टील प्रोड्यूसर है, विशाखापट्टनम में बेस्ड है, ठीक है भाई। कॉर्पोरेट एंटिटी है आर आई एन एल किसकी, विशाखापट्टनम स्टील प्लांट की। तो विशाखापट्टनम स्टील प्लांट में टेक्निकल काम होता है और उसके कॉर्पोरेट काम कहाँ होते हैं, आर आई एन एल में होते हैं। 1992 में इसको शुरू किया गया था आर आई एन एल को। इसकी एक सब्सिडरी भी है ईस्टर्न इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, जिसमें 51% शेयर होल्डिंग आर आई एन एल की है। तो ईस्टर्न इन्वेस्टमेंट लिमिटेड भी पूरी तरीके से प्राइवेट हो जाएगी अगर एक बार आर आई एन एल को, यानी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का स्ट्रेटेजिक सेल होता है। और उसके साथ साथ दो और subsidiaries, mister Messrs Orissa mineral development corporation limited, Messrs Bisra stone lime company, ये भी इन प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में चली जाएगी। तो कुल मिला के आर आई एन एल के सेल से वाइजैग स्टील प्लांट, उसके साथ साथ ईस्टर्न इन्वेस्टमेंट इंडिया लिमिटेड, फिर Messrs Odisha mineral development company, Messrs Bisra stone lime company limited, ये सब प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में चली जाएंगे, ठीक है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में लिबरलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी में, और ये जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी और इंडस्ट्रियल ग्रोथ वाला जो पॉइंट है, यहाँ ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आ सकती है। और कहीं ना कहीं गवर्नमेंटल पॉलिसी के अंदर भी ये चीज आती है, तो जनरल स्टडीज पेपर 2 के लिए भी इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। फिर एक और न्यूज निकल के आ रही है, 900% rise in rejection in crop insurance claim. आपने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में सुना होगा। अगर किसी भी वजह से कि भाई पेस्ट अटैक हो गया, ड्रॉट आ गए, आपकी फसल बर्बाद हो जाती है, तो आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर आप अपनी फसल जो बर्बाद हुई है उसका क्लेम ले सकते हो। अभी पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है और पार्लियामेंट के सेशन में एक सवाल पूछा गया। सवाल ये पूछा गया कि कितने क्लेम्स को रिजेक्ट किया गया है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर। देखिए, फार्मर्स जिनकी क्रॉप्स बर्बाद होती हैं वो क्लेम डालते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर कि भाई हमारी इस इस वजह से ये ये क्रॉप बर्बाद हुई तो इसके बदले में हमको हर्जाना दिया जाए, ठीक है। जब इसका रिस्पांस दिया एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर ने, तो उन्होंने क्या रिस्पांस दिया, 2017-18 में 92,869 इंश्योरेंस क्लेम्स को रिजेक्ट किया गया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर। 2018-19 में 2.04 लाख क्लेम्स को रिजेक्ट करा गया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर। और 2019-20 में 9.28 लाख क्लेम्स को रिजेक्ट किया गया किसके अंदर, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर। अभी ये क्लेम्स क्यों रिजेक्ट होते हैं अगर इसकी बात की जाए तो देखिए, First of all in claims को वेट किया जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि फार्मर्स को क्रॉप लॉस हुए तो फार्मर्स क्रॉप लॉस को जाके इंश्योरेंस कंपनी को बताएगी, इंश्योरेंस कंपनी इस चीज को वेट करेगा, स्टेट गवर्नमेंट इस चीज को वेट करेगा। एक ज्वाइंट कमेटी बनाई जाएगी जिसमें इंश्योरेंस कंपनी के भी मेंबर्स होंगे, स्टेट गवर्नमेंट के भी मेंबर्स होंगे। वो लोग इस बारे में बहस करेंगे कि जिस बेसिस पे ये पर्टिकुलर फार्मर क्लेम मांग रहा है क्या वो बेसिस सही है। कुछ बेसिस पे उनके क्लेम्स को रिजेक्ट किया जा सकता है, जैसे कि लेट इंटीमेशन ऑफ क्लेम। अगर क्लेम बहुत समय बाद फाइल किया जा रहा है, क्रॉप पहले तबाह हो चुकी है, क्लेम बहुत बाद में डाला जा रहा है, या फिर वो जो फार्मर है जो क्लेम डाल रहा है वो इंश्योर्ड नहीं है प्रधानमंत्री फसल बीमा के अंदर, या फिर जो क्रॉप उसकी बर्बाद हुई है वो इंश्योर्ड नहीं है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर, या फिर वो रिस्क हुआ नहीं जिस रिस्क को यहाँ पे फार्मर दिखाने की कोशिश कर रहा है। तो इन सब चीजों के बेसिस पे किसी फार्मर की इंश्योरेंस रिजेक्ट को, कि इंश्योरेंस रिक्वेस्ट को रिजेक्ट भी किया जा सकता है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, कहीं ना कहीं फार्मर्स भी इसमें फ्रॉड करते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे फार्मर अगर कोई इंश्योरेंस क्लेम फाइन कर रहे हैं आके तो सबके साथ कुछ ना कुछ गलत हुआ ही होगा। कहीं ना कहीं जब सरकारी स्कीम होती है ना, उस सरकारी स्कीम का लाभ हर कोई उठाना चाहता है, कुछ सही तरीके से उठाना चाहते हैं, कुछ गलत तरीके से उठाना चाहते हैं। तो कुछ ऐसे गलत क्लेम्स भी आ जाते हैं जिसके बेसिस पे इंश्योरेंस कंपनी वालों का भरोसा उठ जाता है, उसके चलते कुछ जेन्युइन क्लेम्स को भी रिजेक्ट कर दिया जाता होगा। अब ये तो नहीं बोला जा सकता है कि जितने क्लेम्स यहाँ पे रिजेक्ट हो रहे हैं वो सब जेन्युइन थे या वो सब फेक थे, इसके बारे में जानकारी अभी के लिए नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं क्लेम्स प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर रिजेक्ट हो रहे हैं। नरेंद्र तोमर साहब जो कि एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, उनका क्या बोलना, इनका यह बोलना है कि देखिए जब कोई नेचुरल कैलेमिटी आ जाती है, ड्रॉट या फ्लड जैसी, तो किसी एक बड़े इलाके में अगर ड्रॉट या फ्लड आया है, सूखा आया है या बाढ़ आई है, तो उस बड़े इलाके में जितनी भी फसल का नुकसान होता है उसका हर्जाना ऑटोमेटिकली सरकार देती है। वहां पे अगर एक फार्मर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर इंश्योरेंस क्लेम नहीं भी डालेगा तो भी उसको हर्जाना मिलेगा, पहली बात। ठीक है, जब भी सीजन खत्म होता है, सीजन के खत्म होने के बाद इस बात को एसेस किया जाता है कि किसी एक पर्टिकुलर कैलामिटी की वजह से किस हद तक सोइंग नहीं हो पाई या सोइंग होने के बाद किस हद तक लोगों को नुकसान हुआ। इस नुकसान को एक एरिया अप्रोच के हिसाब से एसेस किया जाता है, क्रॉप डैमेज रिपोर्ट्स को स्टडी किया जाता है और उस हिसाब से राज्य की सरकारें और इंश्योरेंस कंपनी पैसा रिलीज करती है फार्मर्स को। अभी ये तो हो गया पूरी एरिया अप्रोच। कभी-कभी इंडिविजुअल अप्रोच भी देखी जाती है जहां पे आपको क्लेम देना है एक लोकल लेवल पे, लोकलाइज्ड रिस्क आ गया, मान लीजिए हेल स्टॉर्म आ गया, लैंड स्लिप आ गया, क्लाउड बर्स्ट हो गया, नेचुरल फायर हो गई किसी पर्टिकुलर इलाके में, तो उस पर्टिकुलर इलाके में क्रॉस लॉस असेसमेंट किया जाएगा इंडिविजुअल लेवल पे और इस इंडिविजुअल लेवल पे जो भी क्रॉप लॉसेस हुए हैं उसके हिसाब से क्लेम दिए जाएंगे। अभी क्लेम प्रोसेसिंग में भी बहुत घपले होते हैं और क्लेम करने में भी फार्मर्स बहुत घपले करते हैं। ठीक है, ये चीजें कहीं से भी स्ट्रीमलाइन नहीं है। यहाँ पे भी बहुत करप्शन, बहुत पैसा चलता है, जिसके चलते बहुत सारे जेन्युइन फार्मर्स काफी परेशान हो जाते हैं। और इस बात का आप एसएसएस बेसिस पे कर सकते हैं, 900% इंश्योरेंस क्लेम्स को अगर रिजेक्ट किया जाता है तो ऐसा तो है नहीं कि सारे फर्जी होंगे, कुछ ना कुछ जेन्युइन भी होंगे जो कि रिजेक्ट हो गए होंगे।
तो ये भी आप कह सकते हो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में एक प्रॉब्लमेटिक ट्रेंड है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में agricultural produce and issues and related constraints में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है भाई regulatory code for OTT content soon over the top platforms. देखिए 21 पॉलिटिकल पार्टीज, इनफैक्ट कहिए 21 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने मिलके, और ये 21 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी के, इन्होंने मिलके सरकार से एक सवाल पूछा है, किसको लेके? ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को लेके। तो नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसे प्लेटफॉर्म्स को लेके इन 21 एमपीओ ने सरकार से सवाल पूछा है कि ये जो नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं, यहाँ पे जो भी प्रोग्राम है वो sex, violence, abuse, vulgarity, disrespect to religious sentiment, इन सबसे भरे हुए हैं। तो भाई अगर ये प्लेटफॉर्म्स इन सबसे भरे हुए हैं तो इन सबको रोकने के लिए क्या किया जा रहा है, ये बात यहाँ पे बोली गई। तो भाई recently information and broadcasting ministry minister Prakash Javadekar साहब ने अपनी मिनिस्ट्री से बोला है कि देखिए जल्दी ही इन प्लेटफॉर्म्स के रिस्पेक्ट में हम लोग रेगुलेटरी कोड लेके आएंगे और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटरी कोड एक हफ्ते के समय के अंदर आ जाएगा। मिनिस्टर ने बोला कि अभी के लिए देश में 40 over the top platforms operate कर रहे हैं। ओके, अगर आप गवर्नमेंट की बात करो तो गवर्नमेंट ने इन ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स को रेगुलेट करने के लिए क्या किया है? अभी के लिए तो गवर्नमेंट ने एलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स को बदला है नवंबर 2020 में। तो एलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स को बदल के जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जैसे Disney Hotstar, Netflix, Amazon Prime, ये इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर आ गए। तो अब सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के साथ पहले तो रजिस्टर करना पड़ेगा। ठीक है भाई। उसके बाद recently in over the top platforms के अगेंस्ट और भी बहुत सी आवाजें उठ रही है। एक लेटेस्ट सीरियल आया है अमेजन प्राइम पे तांडव नाम का, और ये सीरियल बहुत ही वाहियात लगा। मैंने इसका एक एपिसोड शुरुआत का देखा और वो इतना गंदा लगा कि ये आगे देखा ही नहीं। सैफ अली खान है इसमें तांडव में, इतनी अनरियलिस्टिक सा लगा, कुछ रियलिज्म सा लग ही नहीं रहा था, तो आगे मैंने देखा नहीं। बट इसमें कहीं ना कहीं इस टीवी सीरीज में हिंदू गॉड्स को डेरोगेटरी मैनर में दिखाया गया है। तो कहीं ना कहीं ओटीटी प्लेटफॉर्म पे जिस प्रकार का कंटेंट दिखाया जा रहा है वो कंटेंट रिलीजियस सेंटिमेंट्स को भी अफेक्ट कर सकता है। तो कहीं ना कहीं sex, violence, religious communities sentence को, ये सेंटिमेंट्स को हर्ट करना, गालियां देना, वल्गैरिटी, गालियां तो खैर नॉर्मल बात हो गई है। तो इन सब चीजों को रेगुलेट करने की जरूरत है और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री जल्दी एक रेगुलेटरी कोड लेके आएगी। अभी के लिए क्या पहले इन ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स को रेगुलेट करने के लिए कुछ किया गया है? तो बिल्कुल किया गया है दोस्तों। अगर आप बात करो तो एक एसोसिएशन है जिसका नाम है Internet and Mobile Association of India. ये देखिए, Internet and Mobile Association of India. Internet और मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के साथ सरकार बहुत लंबे समय से बात कर रही है कि कहीं ना कहीं आप अपने प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करो। तो ओटीटी प्लेटफॉर्म ने Internet and Mobile Association of India की लीडरशिप के अंदर एक सेल्फ रेगुलेटरी कोड पब्लिश किया। ओटीटी प्लेटफॉर्म को लगा कि ये सरकार हमें रेगुलेट करने लगे, इससे पहले हम खुद एक सेल्फ रेगुलेटरी कोड लेके आते। इस सेल्फ रेगुलेटरी कोड को सरकार के सामने रखा गया।
अगस्त 2020 में जब ये कोड सरकार के सामने रखा गया, सरकार ने इसको एग्जामिन किया और एग्जामिन करने के बाद सरकार ने पाया कि Internet and Mobile Association of India ये जो सेल्फ रेगुलेटरी कोड लेके आ रहा है ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के लिए, ये अभी भी पूरी तरीके से एडिक्वेट नहीं है। हमारे कानून में, भारतीय कानून में बहुत सारे ऐसे फैसेट्स हैं जिसको इस सेल्फ रेगुलेटरी कोड ने इग्नोर किया है और कहीं ना कहीं सितंबर 2020 में IAMAI को यानी Internet and Mobile Association of India को सरकार ने बता दिया कि जो आपका सेल्फ रेगुलेटरी कोड है दिस इज नॉट इनफ और इसीलिए हम अब आपको रेगुलेट करेंगे। हम आपको कैसे रेगुलेट करेंगे, इसके लिए रेगुलेटरी कोड हफ्ते 10 दिन या एक महीने में आ ही जाएगा। साथ साथ ये बात तो आपको पहले ही बता चुका हूं कि एलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स को नवंबर 2020 में अमेंड करके ये बात तो सरकार ने अभी बोल दी है कि सारे के सारे ऑनलाइन ओटीटी प्लेटफॉर्म को इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के साथ अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा, तभी वो इंडिया में ऑपरेट कर सकते हैं। ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स का पोटेंशियल क्या है इंडिया में और इनको कैसे रेगुलेट किया जाता है, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। ये वो वीडियो है, आप इस वीडियो को जाके देखिए तो आपको इन ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म्स कैसे काम करते हैं उसके बारे में और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा। Thank you for watching this video friends. I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। जनरल स्टडीज पेपर 3 में challenges to internal security through communication networks, role of media and social networking sites in internal security challenges में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। Have a great day, good bye.